और गुरु कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। तो सबसे पहले आप लोगों को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं। उम्मीद है आप सबने राखी बनवा ही लिया होगा। बट मैं हूँ घर से काफ़ी दूर, कलाई सुनी है, और आज रक्षाबंधन भी है और मेरा जन्मदिन भी है। तो सोचा कहाँ जाऊँ कहाँ जाऊँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। पूरा दिन छुट्टी था, कितना सोएगा इंसान। तो एट लास्ट मेरे रूम से 20 किलोमीटर की दूरी पे है iskcon temple. तो जब तक पटना में थे वहाँ तो iskcon temple हमेशा चल ही जाते थे। यहाँ काफ़ी दिन से मैं ढूंढ रहा था, एट लास्ट मुझे मिल गया, जो कि यहाँ जगन्नाथ मंदिर के नाम से फेमस है ये। चलिए आज आपको भी दर्शन करवाते हैं। तो ये मंदिर है शहर के कोताल से काफ़ी दूर, लगभग मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ से 20 किलोमीटर दूर, ludhiana डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ता है, लेकिन डिस्टेंस शहर से काफ़ी ज़्यादा है। तो जन्माष्टमी की तैयारियाँ ज़ोरों शोरों पे है। आया तो था मैं यहाँ कि आपको दर्शन भी करवाऊंगा, खुद भी दर्शन करूंगा, आपको भी दर्शन करवाऊंगा, लेकिन शायद यहाँ वीडियो अलाउड नहीं है। देखते हैं, पूछते हैं, अगर परमिशन मिलती है तो आपको दिखाते हैं। तो यही है मेन प्रभु का द्वार जहाँ से अंदर जाया जाता है। और इस तरफ आपको प्रसादम मिल जाएगा और यहाँ पे भोग मिल जाएगा चढ़ाने के लिए। खूबसूरती बयां नहीं किया जा सकता है शब्दों में। और जन्माष्टमी की तैयारियाँ हो रही हैं, जो भी चीज़ें हैं वहाँ पे दर्शाई गई हैं, बताई गई हैं यहाँ पे। तो अभी हमने प्रभु का दर्शन पा लिया है। इसके बाद चलते हैं नीचे, देखते हैं नीचे क्या है। गौ माता को मैंने आपको दिखा ही दिया। इधर और भी सारी चीज़ें बनी हुई हैं, कहाँ पे क्या है, कॉन्फ्रेंस हॉल है और क्या क्या चीज़ें हैं अभी विशेष मुझे भी नहीं पता। यहाँ पे शॉप है जहाँ पे बाकी चीज़ें मिलती होंगी। चलिए देखते हैं इस शॉप में क्या क्या मिलता है। हरे कृष्णा हरे राम हरे राम का जो चंट है उसका आप जो भी चीज़ें घर में लगाने के लिए आप ले सकते हैं। बाकी चंदन, बाकी जो भी चीज़ें हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे लगी हुई हैं। ये जगन्नाथ महाराज का स्टिकर है।
तो मैंने अपनी ज़रूरत के हिसाब से उस शॉप से लिया गोपी चंदन, इसे तिलक करते हैं। तो सब लोग यहाँ पे फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करवा रहे हैं, अपने फ़ोन में इस मेमोरीज़ को कैद कर रहे हैं। बट मैं तो आया हूँ अकेला दर्शन करने के भाव से। किससे फ़ोटो खिंचवाऊँ देखता हूँ, कोई अगर मिलते हैं तो किन्हीं को बोलता हूँ। तब तक देख लीजिए ये वन कितना सुंदर लग रहा है ना, वृंदावन टाइप ही। अभी तक मैं गया नहीं हूँ, सोच रहा हूँ जाने का, पता नहीं कब राधा रानी बुलाती हैं। जब राधा रानी की कृपा होगी, जब वो बुलाएंगे तभी हम जा पाएंगे, हमारे चाहने से तो कुछ होता नहीं है। उधर वाटर फाउंटेन काफ़ी सुंदर है, रात में I think और सुंदर लगेगा क्योंकि लाइटें लगी हुई है। ये मंदिर का दृश्य जो है ना, दूर से और सुंदर लगता है। दूर से जो मैं आपको फाउंटेन दिखा रहा था, जिसके बारे में आपको बता रहा था, अभी मैं पास में आ गया हूँ, नज़दीक में। चलिए अब नज़दीक से आपको दिखाते हैं। यही वो फाउंटेन है जिसके बारे में मैं बात कर रहा था। लाइटें भी लगी हुई है, जैसे जैसे शाम होगा, अंधेरे पे अंधेरा होगा, फिर उन लाइटों का असर देखने को मिल जाएगा आपको, खूबसूरती और बढ़ जाएगी। और पीछे की तरफ अगर हम जाएंगे तो उधर हमें गौशाला देखने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं, अगर वहाँ भी बना पाए वीडियो तो बना के दिखाते हैं आपको यहाँ का गौशाला। इधर एक छोटा सा ग्राउंड है जहाँ लोग आके बैठे हुए हैं, बच्चे काफ़ी हैं। और गौशाला हमें उधर दिख रहा है। पास में एक अपार्टमेंट भी बना हुआ है काफ़ी खूबसूरत। ये बच्ची अपने पापा चाचा जो भी हैं उनके गोद में, सच में ये अच्छा पल होता है। तो जिसकी मैं बात कर रहा था गौशाला की, वो गौशाला यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी गायें हैं और बाछी भी है। बाछी मतलब जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, जो गाय की छोटा रूप होता है उसी को हम लोग बाछी बोलते हैं, और जो बड़ा होता है उसको बछड़ा बोलते हैं, मतलब कि इनफैक्ट जो लड़का वाला होता है। बाकी आप लोग समझदार हैं, समझ जाएंगे। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं देखने को। I think ये सहवाल गायें हैं, मुझे देख के कुछ ऐसा ही लग रहा है, अगर मैं सही पहचान पा रहा हूँ तो। अगर गलत हूँ तो कोई करेक्ट कर देंगे जिनको जानकारी हो, बट मुझे देख के लग रहा है ये सहवाल है। तो ये भी एक बढ़िया पहल है और इस्कॉन तो इन सब चीज़ों में हमेशा से आगे रहा। हे पार्थ, तुम कहाँ घूम रहे हो? आओ चलो तुम्हें इस्कॉन घुमाता हूँ। खूबसूरती तो इसे ही बोलते हैं, पता नहीं लोग कहाँ शहर के कोताहल में पड़े हुए हैं, क्लबों में जा रहे हैं। मैं भी चला जाता हूँ भटक के, लेकिन जो सुकून यहाँ है वो कहीं नहीं है। तो अभी मैं बोल रहा था कि मैं अकेले आया हूँ यहाँ पे, कौन मेरा फोटोज़ खींचेगा और बेकारी, बाकी भले लोग हर जगह मिलते हैं। तो चलिए ऐसे भले मानुस से आपको मिलवाते हैं।
तो ये हैं भैया जिन्होंने मेरा ढेर सारा फोटोज़ खींच दिया, तो इनसे इनका नाम जानते हैं। क्या है नाम बॉस?
मेरा नाम अंकित है भाई।
तो ये हैं अंकित, आप यहीं के लोकल हैं?
हाँ, मैं लोकल ही हूँ, इधर ही रहता हूँ।
तो काफ़ी लोग, ये मैं तो काफ़ी दूर से आया हूँ, काफ़ी दूर में नहीं है मंदिर, तो ludhiana शहर से अगर बात किया जाए तो काफ़ी दूरी पे है।
हाँ, वैसे तो है। हाँ,
बाकी कैसा लगता है यहाँ आके?
बहुत अच्छा लगता है, दूर दूर से लोग आते हैं यहाँ पर देखने के लिए।
तो अच्छा, और जन्माष्टमी का क्या अभी कुछ चल रहा है तैयारी?
जन्माष्टमी के तो यहाँ से ना पहले आना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर ना भीड़ बहुत ज़्यादा होती है, हद से ज़्यादा होती है यहाँ पर।
अच्छा, और बाकी ऐसा बाकी इस्कॉन में जैसा होता है कि लोग बैठ के भी गाना बजाना और नाचते हैं, भक्ति में झूमते हैं, जो चीज़ यहाँ मुझे नहीं देखने को मिला वो मुझे कब देखने को मिल सकता है?
हाँ हाँ, वो जन्माष्टमी के स्पेशल देखने को मिलता है, क्योंकि जन्माष्टमी में बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है, क्योंकि यहाँ पर।
तो जन्माष्टमी का प्रोग्राम यहाँ 26 को होने वाला है, तो चलिए ठीक है।
हाँ जी।
और बाबू हैं एक, उनसे भी पूछते हैं आपको कैसा लगा?
बहुत बढ़िया।
अरे हेयर स्टाइल आपका ज़बरदस्त है। <laughs> और इधर भी भाई साहब हैं और दीदी लोग हैं। तो चलिए अब हम भी चलते हैं अपने घर की तरफ। तो चलिए ठीक है भैया, thank you.
Okay.